हलो दोस्तों, आज हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, नेंगलोर रिफाइनरी एंड पेट्रो केमिकल लिमिटेट, जिसे हम MRPL के नम से भी जानते हैं, ठीक है, अब ये शेयर एक टॉप बनाया, लगबख लबख 289 के आसपास, ये शेयर में टॉप बनाया, एक 52 वी खाई लगाय है, और वहाँ से चलते चलते, 178 पे आता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है, तो लगबख 40 परसेंट की इसमें क्या होगी, ये गिरावट हो गई है, क्या एक ये अच्छी बाइंग है, यहाँ से, यह ये शेयर बेकार हो चुका है, कुछ लोग ज़रूर यहाँ पर होगे MRPL, तो आप कुस्षण में आएगा MRPL से लेटिड़ अपर काफी बार यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर में बाते करिये, अगर हम यहाँ यहाँ पर टाय लेंगे, एक में दीजे मुझे, तो आप यहाँ पर देखोगे तो अमने यहाँ पर काफी बार यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर में वो चमिकल फटिलाइजर लिमिटेड अना MRPL, MRPL से लेटिड़ अमने काफी बार बाते करी है और वहाँ से उस पर्टिकुलर लेवल से अगर हम देखे है तो यह शेयर काफी अच्छा है, यहाँ पर मूव करता हुए नजरा है, काफी अच्छा यहा अच्छा से गिरावट होगी है, उससे लेकर अम यहाँ पर जबाब बाएंगे, फंडामेंटल, टेक्निकल, फाइनिशियल, सब देखता हुए नजराएंगे, लाष्टर वीडियो में बने रहिएगा, ताकि आपको एक आईडिया लगता हुए नजराए, ताकि आपको ची बैल ऐकर को ही फाल के नोटिकेशन पॉन परियेगा, बैंस अलिंक की रिकमेंडेशन लिए, चीटों को सीखना है, समझना है, और किस तरीके से एक्जिक्यूट करना है, काम किस तरीके से किया जाता है, वो यहाँ पर पते चलता है, वो नजराएगा तो आप हमें यहाँ प 8169261J37, हमारे पूरा कोर्स है, जाइन कर सकते हो, 25,000 रुपीस का कोर्स है, 3 मंस के हैंडोल्डिंग, इस टॉकमार के ओनले नोट्स, सब कुछ दिया जाता है, कोर्स कंप्लीट होने का, 3 मंस के हैंडोल्डिंग भी जाड़िए, ओनले नोट्स ही मिलेंगे, काफी सारी ची है, वा साट अज़ए जाट जॉँंट बेंचे बटीविन अवि बर्ला जूपर रुपरेशन तो, हिंदुस्तान में गवर्मेंट अगया, प्लस में प्राइबट दोनों का एक तरहीं के से मिक्सट हो गया, तीक है, उन दोनों यहां पर पालडिस्पेट करें, इस नाओ अ तो हम बात करें तो ONGC के ही तो सबसीडरी होगी ONGC के बहुत सारे आपके यहां पर सब चीजियां पर दिखाई दे जाएगी ठीक है आपको तो यहां पर हम बात करें यह प्रोड़क्त बना-बना के इंडियम तो बेची रहे हैं भार भी बेचते हुए नजरा रहे हैं अब यहां पर टॉप की बात करें तो यह शेर अल्रेड़ी यहां पर इसने एक हाई बनाया अब शौlu यहां पर एक बाद की व्युजिट कर दिजिए है तो आपको यहां पर पूरा आपको अनीज कहिटा हूए नजरा रहें का इ lentक ने मुह जएगा ताउकि यहां पर देख नीजिए आपने कर शीया इनके बारें में शरुज growingोझे यह वो आपकी बात है ठीक है इसमें ज्यादा परक है नहीं मिटक आप कहके चलते हैं 11 का पीए इंडश्टी के पीई की बात करें दसका है तो नहां पर आप देखोगे तो कही ना कही ना तो महेंगा है ना सस्ता है ठीक है रोसी रोई की बात करें 25 परसंग 30 परसंग के आस- आपको सब चीज देखनी पड़ेगी समझ नहीं पड़ेगी उसके बाद ही आपको एक आइडिया लगता हूँ और नजर आएगा कि चीजे किस तरीके से काम करते हैं 96 का यहां पर 96 कंपनी के ओपर डैट भी है 10 की face value है तो मतलत कि आने वाले टाइम में आपस फिल्ड भी हो सकता है डिविडेंट भी कंपनी देती है और हाई लो आप यहां पर देखी रहे और थोड़ा से जाए तो यहां पर maximum chart pattern पर जाएंगे तो आपको यहां पर चीजे समझ में आएगी कि जो यह शेयर है वो किस तरीके से यहां पर काम करता हुआ नजर आता है तो आपको एक प बूलना नहीं ठीकर दस इस रेंड च को ब्रेक करके अब निकल रहा है और आपको प्ते हैा किस तरीके से काम करती है आप को से यहां पर काम चलता हुआ नजर आता है तो यहां पर काम करना है तो येज़ को आप पर तो हुआ बहें दखिएगा तो आपको और दिखाई देगे कि झाले कि का्म चाहम पर गड़ाती है यहां पर कभी जादा हो जाती है तो इस तरीके से आपर काम करई चलता हूँ बट अभी भी देखो के यर्ली बेस पर कंपनी का पर्फॉमिस्टी है कौटरली बेस पर थोड़ सी यहां पर गिरावट होती भी नजर आई है अपरेटिंग पॉफिट में भी देखोगे तो आपको समय आएगा अच्छा कासे कंपनी प्रॉफिट करते हैं बीच-बीच में कभी-कभी just because of expenses यहां पर चाह होता है company घाटे वा जाती है और किस तरीके के expenses तो expenses यह है कि company सबसे पहली बात तो क्या है MRP है पैट्रो केमिकस में पैट्रोल से लेटेड, और से लेटेड काम करती है यहां पर गाटा होता हुआ और मालिकाश में तो यहां पर गाटा होता हुआ नियुक्त अच्छा है कभी-कभी पैसे देने पड़ता है, U.S. तॉलर में दूसरी क्यांसी में तो वह उपर नीचे वहां पर यहां पर चाहिरो बात करें तो वो सारी की सारे चैलेंजिस इस पर्टिकुलर कंपनी में आते हुवे दिखाई जाते हैं दूसरी बात चीजों को मंगाने का खर्चा उसको ज्यादा पढ़ जाता है उसका बर्डन ज्यादा पढ़ जाता है तो यहाँ पर आप देखो के 23,000 को पर की स्यूश जावी है तो 23,000 को 22,000 को इस तरी की का यहाँ पर कंपनी खर्च भी करती है इस बार देखंगी 1 36 CROE यह से पहले देखंगी 2 क्रोर के आससा एपर कुछ को आप में उपरेंटिंग पॉफित भूर कर था था बमantage 2 2,000 CROE तो यह पर थकी के ऐख उच्छा क्लिचा हुआ है यहां की डेखंगे झाओगे न फृज़ल्ट तो आपको परदा चलेगा कुछ एक्ट्रा खर्च भी होता हुए ने जराये, कुछ एक्ट्रा एक्जेंट डूटी भी लगती हुए नजराये, जिस वज़े से कंपनी का यहां पर आपर आपर अपर प्रॉफिट कम होता हुए नजराये, तो वो हमें ध्यान रखना होगा, कि यह दो कम्पनी के result कभी भी positive, कभी भी negative, कभी भी जादा, कभी भी कम आ सकते हैं इस शीश को लेकर हमें यह पर हमेशा तयार रहना है ठीक है नहीं तो इस शीश को इस particular company में देखना है यह भी बेस पर हम बात करें, यह भी बेस पर यहाँ पर देखते हैं अच्छा कासा कंपनी यहां पर प्रॉफिट करती हुई नज़र आई है रिजर्स की बात करें 11 जा क्रोड के आसपास के रिजर्स बढ़न करें एंके आगे चलके आपको बोनस मिल सकता है बट सासाथ बारेंग भी है कंपनी के बास 12 जा क्रोड साड़े 12 जा क्रोड की अच्छा कासा मज़ा स्प्लिट भी है और बोनस भी यहां पर मिलता हुआ नज़र आसकता है आन वाले टाइम में तो इस चिछ को भी दियान रखेंगा पर अगे पड़े पॉजिटिव कैश फ्लोड बस साथ जा करोड की आपर पॉजिटिव कैश फ्लोड नज़र आते हैं प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करें तो 88 परसंट है जो की पोन है यहां पर ONGC है 71 परसंट है इंडुस्ता पैटरियों के पास 17 परसंट के आसपास है FIS की ओल्डिंग की बात करें FIS यहां पर 2.26 परसंट अभी भी लेके बैठे हुए है उन्होंने बेचा नहीं है माल याद रखेगा DIS की बात करें DIS भी यहां पर लेके बैठे हुए 11 परसंट गॉर्मेंट यहां पर आपको बताए है ONGC यह सब गुष्टा हुए नजर आते है सब लोग यहां पर लेने की कोशिश करता हुए यहां पर आप देख सकते हैं कि कौन बेच रहा है कौन नी बेच रहा है यहां पर 20-30 परसंट आना जो कंपनी से लिटर होते है वो यहां पर बेस्ते हुए नजर आ रहे है यहां पर यहां बाइंट सेलिंग यह चलते रहते हैं वो आपने आपको दिख जाएगा तो अब यहां पर बात करते हैं चार्ट में कि चार्ट क्या कह रहा है बट उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि आप मारी चार्ट आएंट स्मॉल्गाप इंवेस्टर को सब्सक्राइब डाल आइकन को लिट आपको नोटिफिकेशन को रहे है अना बाइंट सेलिंग की रिकमेंडेशन बिलकूर नहीं है चीज़ों को सीखना है फोस्कास करना है वीडियोज जाके देखनी है किती वीडियोज देखो के बहुत आपके लिए फायदे मंद होता हुआ नजर आएगा ऐसा घ्यान आपको और कहीं नहीं मिलेगा ठीक है आप इसे रिपीट कर लेंगे आप को चीज़ेस्मेंड में आने लग चाहेगी यहाँ पर इन नमबरों को नोट करेंगे और अच्छे से सीखनी है बारी के सीखनी है क्योंकि बारी के उसे बाते नहीं करता ज्यादा तो इन नमबरों पर ही कॉंटक करोगे तो यहाँ पर आपको बारी के भी सीखने को आपको मिल जाएगी इन नमबरों पर कॉन्टक करके आप हमसे बात भी ज़सकते हैं यहाँ पर आप देखोंगे तो शेयर ने अच्छी खासी पेजी दिखाई है ठीक है और इस शेयर को तो हम वह उसी लेबल के बताया और चलो वह छोड़ते हैं अब बात करते हैं चीजों कि ठीक है यहां पर क्या दिखाई देता है उसकी बात करेंगे देखे लगा था गिलावात ही ठीक है यहां पर शेयर में और मुझे लगता है कि शायद यहां से रेटर्न हो जाना चीज़ है ठीक तोड़ा सा यहां पर खो सकता है तो दुबारा यहां पर भागएगी और वो किस दोईस के रहा हुआ हूं कि मुझे लगता है कि आने वाला कॉर्टर शायद कंपनी का दुबारा अचा आता हुआ दिफाई दे सकता है तो यहां पर रेटर्न के बाद चीटे भागती में यहां पर रेटर्न के बिखाई देती है तो यहां पर जैसे कि मैंने बताया था कि कोई भी बड़ा पलियर यहां पर बेच के निकला नहीं है थोड़ा बहुत बेच दिया होगा तो कहने सकता थीक है बट यहां पर खरीदारी ही हुई है सब्टमबर 2013 से बिखवाली नहीं सोचना पड़ेगा संखना पड़ेगा उसक के बाद यहां पर देखना ड़ेगा थीक हैHH अब क्या है अभी यहां पर देखेंगे तो यहां से रेटीज़े हो सकता है कि एक बार एक एक करकेट दुबारा टार्गेट जाएगा 219, 251 और 285 के आसपास, तो हम बात करें, तो देखिए, मार्केट में अब अच्छे-च्छे शयद 40% तक 20% 30% correct हो चुके है, 60% की upside-up भी भी नजर आती है, कोई अगर यहां पर attempt परने की कोशिच भी करता है, तो इक stop loss उसको जलूर follow करना है, क्यों? क्योंकि जब चीज़े गिरती है, तो गिरता हूँ अचाक हूँ है, ठीक है, अगर पकड़ दिया तो ठीक, सही, अगर अच्छे से पकड़ लिया ठीक, अगर नहीं पकड़ा गया तो आपना हाथ को बार देगा, इस चिट को याद रखिएग तो अभी यहाँ पर अपकी अच्छे गासे पैसे बढ़ सकते है, बट मेरे कहने पर किसी और के कहने पर लेना नहीं है, यहाँ पर थोड़ी konsolidation हो सकता है, ठीजे उपर जा सकती है, अगर को यहाँ पर भी attempt करना चाता है, तो यहाँ पर 114 रुपे, 113 रुपे का दिखाई दे सकती है, ठीक है तो आपको क्या करना है, आपको एक cautious way अपनाना है, ठीक है, और उस cautious way को अपनाने के बाद, चीजे को उस तरीके से यहाँ पर आपको देखना है, कि यहाँ पर आपके पैसे बने, ना कि यहाँ पर आपका loss बने, बहुत सारे stocks हैं, जो यह चल जो नहीं चल रहे हैं, दूसरे stocks है, जो चलते हूँ नहीं जाए है, और अगर चीजे गिरी भी, तो मुझे लगता है कि लास्ट गिरेगी, तो 136 गिरेगी, 136 के बाद, तो मेरी काल से buying आ जाना ही चाहिए, ठीक है, तो buying selling की recommendation बिल्कुल नहीं है, अपने financial advisor कुछ की study करना ह चीज़ों को सीखने पर focus करना है, 2-3 level निकल के आ रहे हैं, गिरावत की बात करों तो ये भी हो सकता है, ये भी हो सकता है, buying की बात करों तो यहां पर एक attempt किया जा सकता है, बट अपने financial advisor कुछ की study करके, ठीक है, जहां पर 3-4 रुपे का risk है, ठीक है, और वहां तक बनता है ठीक, अधरवाइस बेच देना है, टारगेट की बात करें, अगर चीज़ों सही चली तो 218, फिर 215 और इसके बाद 280 का एक टारगेट आरा है, तो चीज़ों और निकलेगी, तो फिर शायद 300 भी जाएगा, फिर साज 300 भी जाएगा, तो वो बात की बात है, बट अभी फु करना है, सीचना है, तो थैंक यू सो मच, गॉड़ ब्लस तॉ